प्रस्तूत साख्यां संद कभीरदास द्वारा रची गई है इन साख्यों अर्थाद दोहों में कभी ने निती के वच्णों को सुन्दर धंग से प्रस्तूत किया है आईए हम इनकी साख्यों को देखते है जाती न पूछो साध की पूछ लीजिये ग्यान मूल करो तरवार का पड़ा रहन दो म्यान यहां साध्यों का अर्थ है सज्जन ग्यान का अर्थ जानकारी मूल खरीदना तरवार तलवार रहन रहन मैयान जिसमें तलवार रखी जाती है तो क्या कहा गया है यहां पर? जाती न पूछो साध की सज्जन पूरुस से उसकी जाती नहीं पूछी जाती उनका ज्यान पूछा जाता है उनका ज्यान देखा जाता है अर्थात मनुश्य को उसकी जाती के आधार पर नहीं उसके ज्यान के आधार पर परखना चाहिए खरिदने जाते हैं, तो उसकी कीमत मैयान देखकर नहीं लगाते हैं, तलवार की नोग देखकर, तलवार की धार देखकर हम उसकी कीमत लगाते हैं, आवत गारी एक है, उल्टत होई अनेक, कह कबीर नहीं उलटिये, वही एक की एक, यहां आवत का अर्थ है आते हुए, गारी का अर्थ है गाली, उल्टत का अर्थ है पलटकर, खोई का अर्थ है उती, अनेक का अर्थ है बहुत सारी, यहां कभीरदास जी कहते हैं, आबत गारी एक है, यानि कि जब हमें कोई काली देता है, तब वह एक होता है, उल्टत होई अनेक, अगर हम उसे पलटकर गाली देते है तो वो बढ़ते बढ़ते अनेक हो जाता है का कबीर नहीं उलटिये वही एक की एक कबीर दाजी कहते हैं कि अगर हम उस गाली के बदले में गाली नहीं देंगे उस गाली पर अगर हम ध्यान ही नहीं देंगे तो वो एक की एक ही रह जाएगी बात वहें की वहें खत्म हो जाएगी इसलिए मनुष्य को बुरे बचन का परित्याग कर देना चाहिए माला तो कर में फिरे, जीव फिरे मुख माही मनवा तो दहु दिसी फिरे, यह तो सुमिरन नाई कर का अर्थ यहां हाथ है, फिरे घूमना यहां कभीरदास जी कहते हैं, माला को हाथ में लेकर यहां देखिए कर लिखा हुआ है, माला तो कर में फिरे माला को हाथ में लेकर मनुष्य मन को घुमाता है जीब फिरे मुख माहिं और जीब मुख के अंदर घुमती रहती है परन्तु मनुष्य का चंचन मन जो है वो दहु दिसी फिरे सभी दिसाओं में घुमता रहता है मानव का मन जो है, वो गतिसील है, जो बिना विचारे इधर उधर भूमता रहता है लेकिन भगवान का नाम नहीं लेता क्या यह सही अर्थों में स्मरन है? नहीं, ये सच्चे अर्थ में स्मरन नहीं है कबीर घासना निंदिये जो पाउं तली होई उड़ी पड़े जब आँखी में खरी दुहेली होई निंदिये निंदा करना पाउं पाउं तली नीचे आँखी आँख खरी कठेन दुहेली दुख देने वाली कबीर दाजी कहते हैं कि हमें कभी भी घास की निंदा नहीं करनी चाहिए उसे कभी भी छोटा नहीं समझना चाहिए उसे कभी भी तुछ नहीं समझना चाहिए जो पाउं तली होई वो हमारे पैर के अंदर होता है यानि कि ये तुछ सा वस्तु है इसे कभी भी छोटा नहीं समझना चाहिए क्यों? क्योंकि उड़ी पड़े जब आँखी में खड़ी दुहेली होई अगर एक छोटा सा तिनका भी आँख में गिर जाता है तो वो बहुत दुख देता है अर्थार हमें छोटा समझकर किसी पर अत्याचार नहीं करना चाहिए क्योंकि कभी-कभी वो छोटा से छोटा वस्तू भी हमें बड़ा कस्ट देने के लायक होता है जग में बहरी कोई नहीं जो मन सीतल होई या आपा कोड़ारी दे दया करे सब कोई जग संसार बहरी सत्रू सीतल शांती आपा स्वार्थ या खामंड कभी-दाजी कहते हैं मनुष्य का मन अगर सांत हो जो मन सीतल होई अगर मनुष्य का मन सांत हो तो इस संसार में उसका कोई सत्रू नहीं हो सकता यदि सभी मनुष्य स्वार्थ का त्याग कर दे तो सभी दयावान बन सकते हैं अर्थार मनुषे को अपने अहंकार का त्याग कर सभी से मानप्ता का विवार रखना चाहिए. तब जाकर मनुषे का कोई भी शत्रू नहीं हो पाएगा. तब जाकर मनुषे का विवार रखना चाहिए.